हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC channel में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stockmarket क्लासेस इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब करके रख सकते हो, यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन का पहला दमदार वीडियो IRCTC के नंबर आ चुके हैं, रिकॉर्ड तोड़ नंबर देखने को मिल चुके हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर इस वीडियो को कंप्लीटली देख लेना। तो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों शायद से इस प्रकार का वीडियो मैं फर्स्ट टाइम यहाँ पे बना रहा हूँ। यहाँ पे हालांकि मेरा कोई यहाँ पे कॉल नहीं है कि आप यहाँ पे जाके ट्रेडिंग करो करके, राइट। सो यहाँ पे किस चीज़ से रिलेटेड जो खबर है जिसका हम लोग इंतजार कर रहे थे, जो जस्ट अभी अभी हम लोग को खबर देखने को मिली है, राइट। एंड इसका जो रिएक्शन है वो अभी हम लोगों को यहाँ पे तुरंत अमेरिकन बाजार में भी देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। देखिए मैं फिलहाल जो ये वीडियो बना रहा हूँ 6:15, 6:15 बजे के आसपास ये वीडियो बना रहा हूँ। अभी अपलोड होने तक कितना टाइम लगेगा पता नहीं, यहाँ पे कभी कभी टेक्निकल इश्यूज के कारण शायद से ये डिले भी हो सकता है, राइट। बट 6:15 बजे के आसपास ये वीडियो यहाँ पे मैं बना रहा हूँ। सो बताने का मकसद क्या है, देखिए अमेरिकन बाजार क्लोज है, राइट। कितने पे चल रहा है, 32,774, ठीक है। सो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो अमेरिकन बाजार से रिलेटेड एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ यहाँ पे आने वाली थी। एंड वो न्यूज़ अभी बाजार ओपन होने से पहले ही लगभग 45 मिनट्स पहले ही यहाँ पे आ चुकी है। एंड इसके चलते अगर आप लोग यहाँ पे देखोगे, किसके ऊपर फोकस रखोगे तो अमेरिकन बाजार का फ्यूचर, यस दोस्तों dow jones का फ्यूचर जो कि बिल्कुल मरा हुआ चल रहा था, सडनली उसमें इतनी जोश आ गई। आप यहाँ पे देख सकते हो 350 पॉइंट, 400 पॉइंट तक ये जंप दिखाना यहाँ पे स्टार्ट कर चुका है। यस दोस्तों अगर मैं आपको इसी को यहाँ पे ग्राफिकल माध्यम से यहाँ पे बता दूँ, आप यहाँ पे देख सकते हो एक दिन का यहाँ पे चार्ट पैटर्न, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा इसको ओपन कर लिया। ये देखिए आपको नजर आ रहा है ये लाइन बिल्कुल ऐसा ऐसा था। एंड ये देखिए जिस प्रकार से अभी फिलहाल यहाँ पे ट्रेडिंग चल रही है, आप यहाँ पे देख सकते हो इतने टॉप लेवल पे यहाँ पे अमेरिकन बाजार का फ्यूचर कैसे भाग गया। तो दोस्तों यस, जिस चीज़ का हम लोग इंतजार यहाँ पे कर रहे थे, कौन सा, यस US का इन्फ्लेशन का डेटा। दोस्तों यहाँ पे जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कि इन्फ्लेशन से रिलेटेड आज यहाँ पे US के नंबर्स यहाँ पे सामने आने वाले हैं। एंड इतने सारे बड़े बड़े फैसले यहाँ पे लिए गए थे फेडरल रिजर्व की ओर से, या फिर हम लोग कह सकते हैं वहाँ की जो गवर्नमेंट थी उनके ओर से, कि जो महंगाई का जो दर था वो लास्ट टाइम हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया था। लास्ट टाइम महंगाई का दर एक्सपेक्ट किया गया था कि 8.9 के आसपास होना चाहिए। बहुत ही ध्यान से सुन लेना मैं यहाँ पे क्या बोल रहा हूँ, लास्ट टाइम की मैं बात कर रहा हूँ, 8.9 एक्सपेक्ट किया गया था, मैक्स टू मैक्स इतना जाएगा करके। एंड हकीकत में कितना आया था पता है, लास्ट टाइम 9.1%, पूरा रिकॉर्ड तोड़ दिया था। ऐसे रिकॉर्ड्स जो कि बिल्कुल भी अच्छे नहीं है। इतना बता दिया था कि इन्फ्लेशन बेकाबू है एंड इसके चलते अमेरिकन बाजार में ज़बरदस्त पिटाई हुई थी। ऑब्वियसली एक्सपेक्टेशन था 8.99, 9.1 बहुत ज़्यादा होता है दोस्तों, राइट। लगभग हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं मतलब बहुत ही ज़्यादा। सो दोस्तों यहाँ पे अभी की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो इन्फ्लेशन का डेटा जस्ट अभी अभी सामने आ चुका है, बहुत ध्यान से सुन लेना। पुराना कितना चल रहा था 9.1%, इस वक्त एक्सपेक्टेशन था कितना पता है कि इन्फ्लेशन कम होके 8.7% के रेंज में यहाँ पे आएगा। एंड दोस्तों जस्ट अभी अभी न्यूज़ यहाँ पे सामने आ चुकी है कि इन्फ्लेशन का एक्चुअल फिगर आ चुका है 8.5%। सो दोस्तों पहली बार इस मतलब ईयर की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, पहली बार इन्फ्लेशन अमेरिका का हम लोग को नीचे जाते हुए देखने को यहाँ पे मिला है इतने टाइम के बाद। लगातार सिर्फ इन्फ्लेशन बढ़ते जा रहा था, बढ़ते जा रहा था, बढ़ते जा रहा था, बढ़ते जा रहा था एंड फाइनली फर्स्ट टाइम इतने टाइम के बाद इन्फ्लेशन हम लोग को 9.1 से 8.5 तक, एक्सपेक्टेड था 8.7 बट उससे भी बेहतर 8.5 तक हम लोग को आते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो डेफिनेटली इस चीज़ को अमेरिकन बाजार में ऐसा लगता है कि welcome यहाँ पे किया जा सकता है, शायद से अमेरिकन बाजार में जोरदार धमाका भी हो सकता है। देखिए मैं कोई ट्रेडर तो हूँ नहीं, बट ये जो जितनी बुकिश नॉलेज है वो मैं आपके सामने यहाँ पे रख रहा हूँ कि अभी एक्सपेक्टेड ही था कि 8.7 एंड 8.5 आ जाता है। एंड अमेरिकन बाजार का फ्यूचर आप देख सकते हैं किस प्रकार से भाग रहा है। एक काम कर लेता हूँ, जो चार्ट पैटर्न जो कैंडल स्टिक रहता है, येस, इसको ओपन कर लेता हूँ। ये देखिए अभी आप लोग समझ सकते हो कि परफॉर्मेंस यहाँ पे हम लोगों को देखने को मिल रहा था एंड सडनली आप यहाँ पे देख सकते हो कितना बड़ा हरा बार हम लोग को बनते हुए देखने को मिल रहा है। सो डेफिनेटली इस न्यूज़ को अमेरिकन बाजार के फ्यूचर में तो welcome किया जा चुका है। ये देखिए अमेरिकन बाजार का फ्यूचर फिलहाल 400 पॉइंट के ऊपर हम लोग को ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा है। सो डेफिनेटली यहाँ पे एक पॉजिटिव यहाँ पे हम लोग को ओपनिंग यहाँ पे अमेरिकन बाजार में ज़रूर देखने को मिल सकती है। But as a Indian market की अगर हम लोग बात करें, हम लोगों के लिए अमेरिकन बाजार की पॉजिटिव क्लोजिंग ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है। आप सब लोगों को पता है कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि ओपनिंग हो गई 400 की, 450 की एंड क्लोजिंग हो गई लाल में, तो फिर फ़ायदा क्या है, तो हमारे जो ओपनिंग के लिए ख़राब रहेगा। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं अमेरिकन बाजार शायद से आज अच्छा खासा धूम मचा सकता है। अभी तक जितना भी इंफॉर्मेशन सामने आया है उसके हिसाब से ये डेटा मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे रख रहा हूँ। सो ये देखना बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग यहाँ पे रहने वाला है। सो आप ज़रूर अमेरिकन बाजार को फोकस में यहाँ पे रख सकते हो। सो डेफिनेटली दोस्तों इससे हम लोग को बहुत सारे अभी यहाँ पे इंडिकेशंस यहाँ पे मिल रहे हैं कि इन्फ्लेशन अभी यहाँ पे 9.1 को यहाँ पे टच किया था एंड यहाँ पे हाल ही में ही हम लोग को FOMC की बैठक भी देखने को यहाँ पे मिली थी, राइट। सो FOMC की बैठक में हम लोगों ने यहाँ पे देखा था कि जैसे कि मिस्टर पॉवेल जी ने बोला कि रिसेशन में तो हम लोग नहीं जाएंगे करके, मतलब फिलहाल के डेटा के हिसाब से तो बहुत सारा क्रिटिसिज्म भी देखने को मिला कि ग्राउंड रियलिटी ऐसा है वैसा है करके। बट बाद में जब डेटा भी सामने आया अनएम्प्लॉयमेंट का डेटा, वहाँ पे भी हम लोगों ने देखा कि लोगों को एक्चुअल में जॉब्स मिले हैं। अनएम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड इतना कोई सीरियस मैटर फिलहाल तो डेटा के हिसाब से तो देखने को नहीं मिल रहा है एंड उस डेटा के हिसाब से भी अमेरिकन बाजार में हम लोग को तेजी देखने को मिली थी, राइट। आप लोगों ने देखा होगा कि अमेरिकन बाजार अगर मैं ओपन कर लेता हूँ 5 दिन का चार्ट पैटर्न या फिर एक महीने का चार्ट पैटर्न भी ओपन कर लेता हूँ, तो आप लोगों को यहाँ पे पॉजिटिविटी ज़रूर देखने को मिलेगी। ये देखिए 5 दिन में पॉजिटिविटी है, एक महीने की बात करें तो आप देख सकते हैं 5% की अच्छी खासी तेज़ी पूरे इंडेक्स में अमेरिकन बाजार में देखने को मिली है। तो उसके पीछे का रीज़न हम लोग ज़रूर यहाँ पे कह सकते हैं कि यहाँ पे जो ये सारे चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली थी, तो क्या यहाँ पे मतलब बाजार क्या सोचता है यहाँ पे कि क्या यहाँ पे टॉप बन चुका है, इन्फ्लेशन का टॉप बन चुका है कि 9.1%, मतलब इसके ऊपर इन्फ्लेशन नहीं जाएगा, ये मतलब बाजार क्या मान के चल रहा है। इसके कारण हम लोग को ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है, क्योंकि जितना भी एग्रेसिवनेस था वो यहाँ पे शुरू हो चुका है। अभी 75 बेसिस पॉइंट एक बार रेट हाइक हो गया, फिर नेक्स्ट बैठक में भी रेट हाइक किया, 75 बेसिस पॉइंट का रेट हाइक किया, अलग अलग और सरकार अपने डिसीजंस यहाँ पे ले रहे हैं। सो ये सब कुछ करने के बाद अभी 9.1 से सीधा 8.5 हम लोग को देखने को मिले हैं। मैं आपको आर्टिकल कोई दिखा नहीं सकता क्योंकि जस्ट अभी अभी खबर आई है, हार्डली 2-3 मिनट हुए हैं, राइट। तो इसलिए कोई भी आर्टिकल फिलहाल तो आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। हाँ, वीडियो अपलोड होते होते कोई ना कोई आर्टिकल आप लोगों को इससे रिलेटेड जरूर देखने को मिल जाएगा। सो हम लोग जरूर यहाँ पे कह सकते हैं दोस्तों, एक पॉजिटिव माहौल फिलहाल तो हम लोग को यहाँ पे अमेरिकन बाजार में देखने को मिलेगा। एंड जब अमेरिकन बाजार में इस तरीके का पॉजिटिव माहौल बनता है तो पूरे दुनिया भर के लिए भी वो पॉजिटिव माहौल यहाँ पे बन सकता है। और अगर यहाँ पे मैंने बात ही की है कि दुनिया भर के बाजार की, तो चलिए एक बार फटाफट दर्शन कर लेते हैं यहाँ पे क्या यूरोपियन मार्केट में इस न्यूज़ को पॉजिटिवली लिया गया है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए जर्मनी का मार्केट हम लोग को 1% से ज़्यादा भागते हुए देखने को मिल रहा है। FTSE की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, फुटसी की बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पे वो पॉजिटिव देखने को मिल रहा है। CAC 40 की अगर हम लोग बात करें यहाँ पे कैक की, तो ये भी हम लोग को पॉजिटिव देखने को मिल रहा है। एक सेकेंड यहाँ पे हम लोग काम कर लेते हैं कि एग्जैक्टली यहाँ पे इस न्यूज़ को welcome किया गया है या नहीं, ये प्रॉपरली हम लोग को देखने को नहीं मिल रहा है। तो एक काम कर लेते हैं, यहाँ पे इनके हम लोग इंडिविजुअली चार्ट पैटर्न ओपन करते हैं। सो डेफिनेटली आप लोगों को यूजुअली ऐसा चार्ट पैटर्न कैसे दिखेगा पता है, नॉर्मल ऐसा चल रहा है एंड ऐसा सडनली स्पाइक हुआ है, तो ऐसा चार्ट पैटर्न देखने को मिलना चाहिए। तो चलिए हम लोग यहाँ पे चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने फुटसी यहाँ पे ओपन कर लिया है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पॉजिटिव है, बट ये देखिए आपको नजर आ रहा है एक सडनली एक स्पाइक देखने को यहाँ पे मिल रहा है एंड ये इंडेक्स का स्पाइक है दोस्तों। एक बहुत बड़ी बात होती है, एक इंडिविजुअल स्टॉक में ऐसी चीज़ें होना डिफरेंट होता है एंड इंडेक्स में ऐसी चीज़ें होना कंप्लीटली डिफरेंट होता है, क्योंकि इंडेक्स बहुत सारे शेयर्स का आप लोगों को पता है एवरेज रहता है। Then अगर हम लोग यहाँ पे बात करें CAC 40 की अगर बात करें, ये देखिए जिसकी मैं यहाँ पे बात कर रहा था, तो डेफिनेटली अमेरिकन बाजार में जो इन्फ्लेशन का डेटा आया है, बाजार ने इसको इनिशियल स्टेज में तो welcome किया है। मैं अगेन कहना चाहूँगा स्थिति आगे बदल सकते हैं, हम लोग Stockmarket में है, यहाँ पे एक एक सेकंड एक एक मिनट कितना इंपॉर्टेंट होता है आपको पता है। तो वीडियो अपलोड होते होते कुछ अलग चीज़ें भी यहाँ पे सामने आ सकती है, बट फिलहाल जो मेन बेसिक न्यूज़ है वो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। डैक्स की बात करें जर्मनी, ये देखिए आप देख रहे हो पूरा नॉर्मल चार्ट पैटर्न था, जैसे न्यूज़ आ गई हम लोग को सडनली तेजी देखने को यहाँ पे मिली है। सो यहाँ पे हम लोग जरूर कह सकते हैं एक बहुत ही शानदार खबर यहाँ पे देखने को मिली है। एंड इसका अर्थ क्या है दोस्तों, इसका इंटरप्रिटेशन क्या है, मेन इंटरप्रिटेशन, इसका मेन इंटरप्रिटेशन ये है कि शायद से अभी जो 75 बेसिस पॉइंट यहाँ पे फेडरल रिजर्व यहाँ पे बढ़ाकर चल रहा था, शायद से इतना एग्रेसिवली रेट हाइक शायद से ना देखने को मिले। मैं अगेन कह रहा हूं दोस्तों, अभी की सिचुएशन के हिसाब से हम लोग बोल रहे हैं, आगे जाके अगर कुछ सिचुएशन अलग हो गई तो चीज़ें भी बदलनी पड़ती है। ये आपको इतना मतलब सेंस होना चाहिए मार्केट के प्रति। आपको पता है कि मार्केट कितना ज़्यादा यहाँ पे क्षण क्षण पे हम लोग को बदलता रहते हुए देखने को मिल जाता है, तो उसके हिसाब से सारी चीज़ें यहाँ पे वर्कआउट होती है। तो फिलहाल अगर हम लोग बात करें, ये देखिए अमेरिकन बाजार का फ्यूचर 420 पॉइंट की तेजी के साथ यहाँ पे चल रहा है। बिल्कुल मरा हुआ था, कोई तेजी नहीं थी यहाँ पे, बिल्कुल ऐसा जीरो पे ऐसा चल रहा था। एंड जैसे ही न्यूज़ आ गई यहाँ पे धमाका हम लोग को देखने को मिला है। सो बहुत ही अच्छी न्यूज़ देखने को मिल रही है एंड इसके चलते हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अमेरिकन बाजार जो अभी फिलहाल क्लोज ही है, इसकी ओपनिंग बहुत ही दमदार यहाँ पे रह सकती है। एंड हम लोग ये भी प्रे करेंगे इसकी क्लोजिंग भी ऐसी ही दमदार रहे, तो शायद से कल के दिन हमारे मार्केट में भी ज़बरदस्त धमाका यहाँ पे हो सकता है। एंड कितने सारे शेयर्स हमारा अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं एंड फॉरेन इन्वेस्टर भी लगातार यहाँ पे माल मतलब खरीदते जा रहे हैं, तो इंडियन मार्केट के लिए और भी ज़बरदस्त। ये बात भूलना मत कि यहाँ पे अगर ये वाले मार्केट अगर थोड़ा सा यहाँ पे भागते हैं, 1x भागते हैं, तो इंडियन मार्केट 1x से ज़्यादा भाग रहा है, शायद 1.5 बोल सकते हैं या फिर 1.8 बोल सकते हैं, राइट। तो इसीलिए दोस्तों यहाँ पे सबसे अट्रैक्टिव मार्केट इंडियन मार्केट फिलहाल तो देखने को मिल रहा है, क्योंकि हमारा इंटरनली प्रॉब्लम इतना नहीं है। हालांकि अमेरिकन बाजार ने टारगेट कितना रखा है, बाजार ने मतलब इन्फ्लेशन का 2% तक लाएंगे, राइट। तो उसकी शुरुआत तो हो चुकी है, अभी असर दिखना मिल रहा है। 9.1 से कितना हो गया, 8.5 तक यहाँ पे आ चुका है। अभी भी दिल्ली बोलते हैं ना, दिल्ली अभी भी बहुत दूर है, बट स्टिल जो कोशिश है उसका रंग यहाँ पे हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो बाजार शायद से मान सकता है कि यहाँ पे इन्फ्लेशन का जो टॉप है 9.1 यहाँ पे बन चुका है एंड आगे आने वाले समय में शायद से इतने बड़े रेट हाइक देखने को यहाँ पे ना मिले, एक दो बार देखने को मिल जाएंगे बट मल्टीपल टाइम्स देखने को नहीं मिलेंगे। ये बाजार शायद से मान के चल सकता है एंड डेफिनेटली इसके चलते हम लोग को अच्छी तेजी भी देखने को मिल सकती है। सो आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। मैं अगेन कहना चाहूँगा यहाँ पे वीडियो को मैं क्लोज कर रहा हूँ, उसके बाद यहाँ पे अपलोड होगा। बहुत सारी चीज़ें होती है, कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि 7 बजे मतलब अमेरिकन बाजार अभी ओपन हो जाता है, उसके बाद भी आप लोगों को शायद से वीडियो मिल जाए। मैं कोशिश करूँगा जितना जल्दी इसको अपलोड करने से रिलेटेड तो आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे ऑब्जर्व करने के लिए यहाँ पे मिल जाए। जैसे मैंने शुरुआत में ही कहा है कि कोई ट्रेडिंग बेट यहाँ पे इस चैनल से मैं नहीं देता हूँ, आपको सिखाने की कोशिश करता हूँ जो कि और आपको किधर भी देखने को यहाँ पे नहीं मिलती है। सो वीडियो अच्छा लगे या तो अगर आप चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर यहाँ पे कर सकते हो। डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर आप लोगों के सारे videos free of cost provide कर दी जाएंगे। सो अगर आपने कुछ आज नया सीखा होगा तो आप जरूर चाहो तो कमेंट सेक्शन में येस करके भी यहाँ पे लिख सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।